हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी? मैं हूं पूजा मेहता और मेरे यूट्यूब चैनल studynatic पर आप सभी स्टूडेंट्स का वेलकम है। बच्चों, यहाँ पर आज मैं क्लास 11 की अकाउंटिंग पढ़ा रही हूँ और उसका चैप्टर 9 लेज़र के एक्सरसाइज के क्वेश्चन आपको करा रही हूँ। अभी तक हम 4 नंबर तक के क्वेश्चंस कर चुके हैं। आज यहाँ पर मैं आपको क्वेश्चन नंबर 5 कराने वाली हूँ। बच्चों, क्वेश्चन नंबर 5 को आप अपने स्क्रीन पर देखिए और उसे नोट कीजिए और समझिए कि हम किस तरह से इसे सॉल्व करेंगे। आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। किसी भी तरह का कोई भी क्वेश्चन है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो बच्चों, स्क्रीन पर देखिए अपने क्वेश्चन नंबर 5 को। आपने पूरा क्वेश्चन देख लिया है। अब आप इसकी जनरल एंट्रीज को अपनी स्क्रीन पर देखिए। आप चाहें तो इसे पॉज करके नोट कर सकते हैं। इस तरह से ये सारी जनरल एंट्री होगी और इन्हीं जनरल एंट्रीज के आधार पर क्या होगा बच्चों, लेज़र तैयार होगा। देखिए, सबसे पहले यहाँ पर हमने कैश अकाउंट का लेज़र तैयार किया है, उसके बाद हमने बैंक अकाउंट का लेज़र तैयार किया है, ठीक उसके बाद स्टॉक का लेज़र तैयार किया है, फर्नीचर अकाउंट का लेज़र तैयार किया है, पूनम अकाउंट का लेज़र तैयार किया है, फिर सोनू का लेज़र तैयार किया है, अशोक का लेज़र तैयार किया है, पंकज और आखिरी में कैपिटल और परचेज अकाउंट का लेज़र तैयार किया है। साथ ही साथ डिस्काउंट रिसीव्ड का, सेल्स का, स्टेशनरी अकाउंट का, टेलीफोन बिल का हमने लेज़र तैयार किया है। इन्हें आप अपनी कॉपी में नोट डाउन कर सकते हैं। इस तरह बच्चों हमने क्वेश्चन 5 को देखा किस तरह से इसकी जनरल एंट्रीज की हैं और साथ ही साथ इसका लेज़र तैयार किया है। अब हम अपना अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 6 देखने वाले हैं। चलिए बच्चों, अपनी स्क्रीन पर देखिए question number 6। Suresh commenced business on 1st April 2020 with a capital of one lakh twenty thousand, of which 60,000 was paid into his bank account and balance retained as cash. His other transaction during the month were followed. यहाँ पर ये क्वेश्चन नंबर 6 दिया हुआ है, इसे आप अच्छे से समझ लीजिए, देख लीजिए। और इसी के आधार पर यहाँ पर क्या किया है, सुरेश के बुक में जनरल एंट्री की हुई है। आप इसे पॉज करके नोट कर सकते हैं और इसके आधार पर ही हम क्या करेंगे बच्चों, लेज़र तैयार करने वाले हैं। इसके आधार पर हम लेज़र तैयार करने वाले हैं। तो इसी तरह बैंक अकाउंट का लेज़र, कैपिटल का, कैश अकाउंट का लेज़र, फर्नीचर अकाउंट का ledger, purchase account, sales account, Ramesh, Sameer, stationery account, discount allows, stationery account, rent account, discount allowed account, Sen account, Raj account, इन सभी का हमने लेज़र तैयार कर लिया है। और इसे आपको करना बहुत ही इजी है। मैं आपको सिर्फ कोई भी डाउट ना रह जाए इसलिए यहाँ पर शो कर रही हूँ। आज के वीडियो में हम ये दो क्वेश्चन करेंगे। अगले वीडियो में हमारे अगले दो क्वेश्चन करके हम इस चैप्टर को क्लोज कर देंगे। तब तक के लिए गुड बाय, thank you.